आर्थिक रूप से चरमरा हो चुका Pakistan अब दूसरे देशों से मदद मांगने को मजबूर है। दरअसल अब राजनीतिक हिंसा के बाद आर्थिक संकट और महंगाई का खतरा Pakistan पर बढ़ने लगा है। पिछले एक साल में इस देश में खाने पीने के सामानों की कीमतें बहुत तेजी से बढ़ती जा रही हैं। आपको बता दें कि बीते एक साल में एक किलो आटे की कीमत एक सौ चालीस से एक सौ साठ रुपये किलो, वहीं चावल तीन सौ पचास रुपये किलो हो गया है, जबकि पेट्रोल दो सौ अस्सी रुपये प्रति लीटर के भाव से बिक रहा है। खाने पीने और तेल के दामों में औसतन दो गुना की वृद्धि हो गई है। दरअसल पिछले साल मई दो हज़ार बाईस में Pakistan में आटा पैंसठ, चावल एक सौ चौदह, पेट्रोल डीजल एक सौ पचास और एक सौ पैंतालीस रुपये प्रति लीटर बिक रहा था, लेकिन आज दोगुने से ज़्यादा हो गया है। बता दें कि एक रिपोर्ट के अनुसार Pakistan में रसोई गैस सिलेंडर का प्राइस मई दो हज़ार बाईस में दो हज़ार पाँच सौ रुपये था, लेकिन आज की तारीख में इसका दाम तीन हज़ार चार सौ से ज़्यादा है। तो वहीं शक्कर की कीमत सत्तासी से बढ़कर एक सौ बीस रुपये हो गई है। वहीं पड़ोसी मुल्क Pakistan में आलू, प्याज और टमाटर की कीमत अस्सी, सत्तर और सत्तानवे रुपये प्रति किलो है। खाने का तेल चार सौ तिरानवे से बढ़कर पाँच सौ रुपये प्रति लीटर और दूध एक सौ अस्सी रुपये लीटर बिक रहा है। हैरान करने वाली बात है कि Pakistan ने महंगाई और आर्थिक बदहाली के मामले में श्रीलंका को भी पीछे छोड़ दिया है। अप्रैल में यहाँ महंगाई दर छत्तीस दशमलव चार पर पहुंच गई, जबकि श्रीलंका में ये पैंतीस दशमलव तीन परसेंट रही। Pakistan में महंगाई का ये आंकड़ा उन्नीस सौ चौंसठ के बाद से सबसे ज़्यादा है। दरअसल आर्थिक रूप से बदहाल Pakistan को किसी अंतर्राष्ट्रीय संस्था से कोई मदद नहीं मिल रही। Pakistan रुपया दो हज़ार तेईस में अब तक ग्लोबल स्तर पर सबसे खराब प्रदर्शन करने वाली करेंसी में से एक बन गया है, जो डॉलर के मुकाबले बीस प्रतिशत गिरा है। वहीं डॉलर के मुकाबले Pakistan रुपए के गिरने से विदेश में सामान आयात करना महंगा पड़ रहा है और इससे जनता पर महंगाई का बोझ बढ़ रहा है।